Hello everyone, welcome you all in Bhargav biology classes. मैं हूं आपका एजुकेटर और मेंटर डॉक्टर N.K.Bhargav. जैसे कि पिछले क्लास में हम लोग शुरू किए थे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का हम लोग डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर देख चुके थे कि इसमें जो है पेयर ऑफ टेस्टिस होते हैं और आपके ग्लैंड्स पाए जाते हैं, डक्ट सिस्टम देखने के मिलते हैं और आपके एक एक्सटर्नल जेनिटेलिया देखने के मिलते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं पेनिस। तो इसमें हम लोग सबसे पहले शुरू किए थे आपके टेस्टिस। तो टेस्टिस में हम लोग पढ़े थे कि टेस्टिस जो होता है यह ओवल शेप का दो आपके प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है और ये एक कैविटी में पाया जाता है, मस्कुलर कैविटी में होता है जिसे हम लोग बोलते हैं स्क्रोटम। ये जो है टेस्टिस जो होता है आपके एब्डोमिनल कैविटी के बाहर पाए जाते हैं, ये हम लोग पिछले क्लास में देख चुके हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन ये है कि हमारे टेस्टिस के अंदर जो होता है स्पर्म्स का प्रोडक्शन होते हैं जो कि आपके मेल गैमेट्स होते हैं, और ये स्पर्म्स जो होते हैं आपके बॉडी के टेम्परेचर से two to two point five degree Celsius से two to two point five degree Celsius come temperature पे सर्वाइव करते हैं। तो इसलिए जो होते हैं इनके ये हमारे टेस्टिस जो होते हैं एब्डोमिनल कैविटी से बाहर आ जाते हैं ताकि इनको जो है एक्यूरेट इन्वायरमेंट टेम्परेचर प्रोवाइड कर सके। ये हम लोग पिछले क्लास में देख चुके थे। और इसके साथ हम लोग जो है एक इसका कट सेक्शन देखे थे, यानी टेस्टिस का हम लोग कट सेक्शन डायग्राम देखे थे जो कुछ इस तरह से था कि इसमें हम लोग देखे थे कि ये जो आपका टेस्टिस है इस टेस्टिस के सबसे आउटर कवरिंग को हम लोग बोल रहे थे स्क्रोटम, और टेस्टिस के ऊपर एक पतला सा लेयर्स होता है जिसे हम लोग बोलते हैं ट्यूनिका एल्बिजीनिया। इस लेयर को हम लोग बोलते हैं ट्यूनिका एल्बिजीनिया। ये कह सकते हैं कि ये आपके टेस्टिस के लेयर्स भी बनाते हैं। दूसरी चीज़ हम लोग देखे थे कि टेस्टिस के अंदर में जो है आपके 250 ऐसे कंपार्टमेंट्स देखने को मिलते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। और इस टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर में आपके 1 2 3 जो होते हैं कुछ क्वाइल ट्यूब्स पाए जाते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। ये जो आपके क्वाइल ट्यूब्स देखने को मिलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। और इसी सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर जो है आपके सेल्स पाए जाते हैं और उस सेल्स से जो है आपके स्पर्मेटोजोआ यानी स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। तो ये हम लोग पिछले क्लास में देख चुके थे। आज के क्लास में हम लोग देखेंगे spermatogenesis यानी स्पर्म्स का प्रोडक्शन कैसे होता है वो हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग इमेजिनेशन कीजिए, ये आपके जो है, अम, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स है। इस सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को जब हम लोग बाहर निकालते हैं और बाहर निकाल के इसको हम लोग जो कट करते हैं तो इसके अंदर दो तरह के आपके सेल्स देखने को मिलते हैं। एक सेल्स होता है जिसे हम लोग बोलते हैं आपके स्पर्मेटोगोनिया, यानी यही आगे चल के जो है आपके स्पर्म्स का प्रोडक्शन करते हैं। और दूसरा सेल्स जो देखने को मिलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं सेरेटोली सेल्स। चलिए देखते हैं हम थोड़ा सा।
चलिए, तो spermatogenesis के प्रोसेस को समझने से पहले सबसे पहले हम लोग सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो होता है, इस सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के कट सेक्शन को देखते हैं। इमेजिनेशन कीजिए, मैंने एक सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स को बाहर निकाल के मैंने बीच से काट रखा है और बीच से काटने के बाद इसके अंदर कुछ इंटरनल स्ट्रक्चर दिखाई पड़ते हैं। जैसे इसमें 250 कंपार्टमेंट्स बताए थे, अलग-अलग लोब्यूल्स बताए थे, तो इस तरह से देख सकते हैं ये अलग-अलग लोब्यूल्स का फॉर्मेशन करेंगे, ये अलग-अलग लोब्यूल्स बनाएंगे जिसे हम बोलते हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। और प्रत्येक लोब्यूल्स में जो है आपके जो है सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के, सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स पाए जाते हैं। उस सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर जो है आपके दो तीन तरह के सेल देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले जो आपके एक सेल देखने को मिलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं स्पर्मेटोगोनियम सेल। ये यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह के जो सेल है इसे बोलते हैं हम लोग स्पर्मेटोगोनियम सेल। और इस स्पर्मेटोगोनियम सेल से जो है आपके स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होता है, कुछ इस तरह से स्पर्मेटोगोनियम सेल है। और इसमें से एक और सेल होता है जिसे हम लोग बोलते हैं सेरेटोली सेल्स। कुछ सेल्स इसमें से सेरेटोली सेल्स होते हैं और कुछ सेल्स जो होते हैं इसमें से स्पर्मेटोगोनियम होते हैं। दोनों के अलग-अलग फंक्शन होते हैं। जो आपके स्पर्मेटोगोनियम सेल होते हैं ये स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन करते हैं, जबकि सेरेटोली सेल्स जो है इसको न्यूट्रिशन देने का काम करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपके कट सेक्शन है सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स का, ये आपके स्पर्मेटोगोनियम सेल है, ये आपके स्पर्मेटोगोनियम सेल्स है जिसमें मियोसिस के प्रोसेस के बाद, मियोसिस एक सेल डिवीजन का प्रोसेस होता है जिसमें डिप्लॉयड सेल से हैप्लॉयड सेल सेट का फॉर्मेशन होता है। इस मियोसिस के प्रोसेस जब होगी तब इसमें स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होगा जो कि आगे आपके मेल गैमेट्स बनाते हैं, ठीक है। और ये जो है आपके सेल्स देखने को मिलते हैं इसे बोलते हैं सेरेटोली सेल्स। ये आपके न्यूट्रिशन देने का काम करते हैं स्पर्मेटोजोआ का। और ये यहाँ पे जो कुछ सेल्स यहाँ पड़े रहते हैं इसे बोलते हैं हम लोग इंटरस्टिशियल सेल, इंटरस्टिशियल सेल या लेडिंग सेल्स। ये लेडिंग सेल्स जो है ये आपके एक इंपॉर्टेंट हार्मोन सेक्रेट करता है जिसे हम लोग बोलते हैं एंड्रोजन्स। ये एंड्रोजन्स जो होता है ये मेल में मेल कैरेक्टरिस्टिक के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन होता है जिसके थ्रू मेल में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलते हैं। कहने के मतलब ये हुआ कि मेल में जो कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलते हैं वो सब एंड्रोजन्स हार्मोन की वजह से होते हैं, जो कि टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। उस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में जो आपके इंटरस्टिशियल सेल्स पाए जाते हैं, जिसे हम लेडिंग सेल बोलते हैं, इस लेडिंग सेल में फॉर्मेशन होते हैं। तो कह सकते हैं कि ये जो आपका जो है कट सेक्शन हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का, इसमें आपके दो तरह के सेल देखने को मिलते हैं। एक पहला जिसे स्पर्मेटोगोनियम सेल बोलते हैं और दूसरा जिसे हम लोग सेरेटोली सेल्स बोलते हैं। स्पर्मेटोगोनियम सेल्स जो होते हैं मियोसिस प्रोसेस के बाद स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन करते हैं, जबकि सेरेटोली सेल्स जो होते हैं ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पे जो कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर रहे हैं इसे हम लोग इंटरस्टिशियल सेल बोलते हैं, जिसे लेडिंग सेल भी बोलते हैं। और ये जो है एक इंपॉर्टेंट हार्मोन सेक्रेट करता है जिसे हम लोग बोलते हैं एंड्रोजन्स। ठीक है, तो I hope आप लोग ये समझ रहे हैं कि आपका ये, अ, क्या नाम है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का क्या फंक्शन होते हैं। ठीक है, तो इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमको लिख लेना है, मैं इसे मिटाना चाहूँगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि आपका टू टाइप ऑफ सेल्स, पहला एक सेल है जिसे हम लोग बोलते हैं स्पर्मेटोगोनियम और दूसरा जो है इसे बोलते हैं हम लोग सेरेटोली सेल्स। ये आपके स्पर्मेटोजोआ बनाएँगे और जो आपके सेरेटोली सेल होते हैं ये न्यूट्रिशन देते हैं। ठीक है, तो I hope आप लोग ये समझ रहे हैं कि सेरेटोली सेल्स का क्या फंक्शन होता है, आपके स्पर्मेटोगोनियम सेल्स का क्या फंक्शन होता है। इसके अलावा इनके जो इंटरस्टिशियल स्पेस होता है, इंटरस्टिशियल स्पेस में आपके एक सेल पाया जाता है। इंटरस्टिशियल स्पेस में एक special interstitial space consist of, uh, Leydig cells और इंटरस्टिशियल सेल्स। इसके पास में इंटरस्टिशियल सेल्स या लेडिंग सेल होते हैं जो कि एंड्रोजन्स हार्मोन सेक्रेट करता है।
मेल में एंड्रोजन हार्मोन सेक्रेट करने का काम करते हैं। ये इसमें एक इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया कि एंड्रोजन हार्मोन जो होते हैं वो आपके लीडिंग सेल के द्वारा सेक्रेट किए जाते हैं, जो कि इंटरस्टिशियल स्पेस में पाए जाते हैं, और सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर में स्पर्मेटोगोनियम सेल से बनते हैं स्पर्मेटोजोआ, और सेरेटोली सेल्स जो होते हैं वो न्यूट्रिशन देने का काम करते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि कैसे जो है इसमें मियोसिस की प्रोसेस होती है, और मियोसिस के प्रोसेस के बाद जो है आपका मेल गैमेट्स यानी स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। तो सबसे पहले जो है जैसे ही आपका स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है, जैसे ही आपके मियोसिस प्रोसेस के थ्रू स्पर्मेटोगोनियम जो जैसे स्पर्मेटोजोआ बनता है, इस स्पर्मेटोजोआ में आपके सेरेटोली सेल के द्वारा न्यूट्रिशन प्रोवाइड किया जाता है और फिर ये अपने पाथवे में आता है। सबसे पहले जो है ये आपके रेटे टेस्टिस में जाते हैं। रेटे टेस्टिस से ये जो है आपके भाषा इफ्रेंसिया में जाते हैं। भाषा इफ्रेंसिया से ये भास डिफरेंस में जाते हैं। भास डिफरेंस से ये एपिडर्मिस में जाते हैं और एपिडर्मिस से, सॉरी यहाँ पे ये गलत है, भाषा इफ्रेंसिया से एपिडर्मिस में जाते हैं, एपिडर्मिस से ये भास डिफरेंस में जाएंगे और भास डिफरेंस से फाइनली ये जो है ग्लैंड से गुजरते हुए, जो भी एसोसिएटेड ग्लैंड्स होते हैं उससे गुजरते हुए सबसे पहले जो है ये मेल यूरेथ्रा में आते हैं या पीनिस में आते हैं सबसे पहले। अब इसमें ग्लैंड्स का क्या रोल है? आपके तीन तरह के हम लोग ग्लैंड्स के बारे में चर्चा किए थे। सबसे पहला जो ग्लैंड था जिसे हम लोग सेमिनल वेसिकल्स ग्लैंड बोलते हैं, ये सेमिनल वेसिकल्स के थ्रू जो है आपके सेमिनल प्लाज्मा सेक्रेट किए जाते हैं और ये सेमिनल प्लाज्मा में आपके फ्रुक्टोज पा जाते हैं, कैल्शियम पा जाते हैं और कुछ एंजाइम्स पा जाते हैं, जिसमें आपके जो स्पर्मेटोजोआ के अंदर ये जैसे ही सेक्रेट होंगे, जब ये मिक्स होते हैं तो ये जो है सीमेन का फॉर्मेशन करते हैं। उसके बाद फिर आगे ये प्रोस्टेट ग्लैंड के पास आते हैं और फिर बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड के पास में, तो उन सारे ग्लैंड से भी कुछ एंजाइम सेक्रेट किए जाते हैं जिसकी वजह से ये आपके बहुत ही विस्कस हो जाते हैं और फ्लूइड नेचर के होते हैं। उसके बाद ये पेनिस में आते हैं, फिर वहाँ से इनका एजुकुलेशन देखने को मिलता है। तो ये था आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब तो अब हम लोग देखेंगे spermatogenesis की प्रोसेस कैसे होती है। तो हमारा हेडिंग होगा spermatogenesis. और spermatogenesis क्या होती है अभी हम बता चुके, the process of formation of sperms is called spermatogenesis. यहाँ पे हेडिंग देंगे हम लोग spermatogenesis.
spermatogenesis. यहाँ पर लिख सकते हैं the process of formation of sperm, the process of formation of sperm is called spermatogenesis. अब spermatogenesis के स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले जो आपके स्पर्मेटोजोआ होते हैं, इस स्पर्मेटोजोआ में आपके माइटोसिस, चूंकि ये स्पर्मेटोजोआ जो होते हैं वो डिप्लॉयड होते हैं, इस स्पर्मेटोजोआ में सबसे पहले आपके माइटोसिस के प्रोसेस देखने को मिलते हैं। फिर इस माइटोसिस के प्रोसेस के बाद जो है इसमें आपके मियोसिस देखने को मिलते हैं। मियोसिस के दो स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला वाला को बोलते हैं हम लोग मियोसिस फर्स्ट और दूसरे को बोलते हैं मियोसिस सेकेंड। तो ये मियोसिस के प्रोसेस के बाद जो है आपके स्पर्मेटो जो है क्या बोलते हैं स्पर्म सेल का फॉर्मेशन होते हैं। तो इसके स्टेप्स को सबसे पहले यहाँ पे हम लोग नोट डाउन कर लेंगे। सबसे पहले जो है आपके स्पर्मेटोगोनियम होते हैं। स्पर्मेटोगोनियम जो होते हैं जो कि आपके डिप्लॉयड होते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर पाए जाते हैं। इस स्पर्मेटोगोनियम के अंदर जो होती है ये माइटोसिस होती है। माइटोसिस के प्रोसेस जैसे होती है तो इसमें होता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। सबसे पहले माइटोसिस के प्रोसेस के बाद होती है जो बनती है उसे बोलते हैं हम लोग प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। क्योंकि इसमें माइटोसिस होगी तो सिंपल सी बात है सेल हमेशा डिप्लॉयड होगा। जब मियोसिस होगी तो हैप्लॉयड होगा। डिप्लॉयड मतलब होता है टू एन और हैप्लॉयड का मतलब होता है सिंपल एन। फिर इसमें मियोसिस के दो प्रोसेस होंगे, meiosis first and meiosis second. तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में होगी मियोसिस, तो बनेगा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, और इसमें होगा मियोसिस फर्स्ट। मियोसिस फर्स्ट के प्रोसेस के बाद बनेगा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स। जब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो बन जाएगा तो ये होगा आपका हैप्लॉइड। फिर इसमें जो है आपके मियोसिस की प्रोसेस होगी मियोसिस सेकेंड, तो बनेगा आपका स्पर्मेटिड्स, यानी फिर से इसमें सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में बनेगा स्पर्मेटिड्स, और ये जो होगा ये मियोसिस सेकेंड प्रोसेस के बाद बनेगा। उसके बाद स्पर्मेटिड्स में, स्पर्मेटिड्स से आपके बनेंगे स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटिड्स भी आपके हैप्लॉइड होंगे और स्पर्मेटिड्स से फॉर्मेशन होगा स्पर्मेटोजोआ।
जो कि आपके हैप्लॉइड होते हैं। तो देख सकते हैं ये जो है आपके स्टेप्स हो गए। सबसे पहले जो आप spermatogenesis देखें कि the process of formation of sperms is called spermatogenesis. Sperms बनाने के प्रोसेस को हम लोग spermatogenesis बोलते हैं। इसमें सबसे पहले जो है आपकी, अ, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है उसके अंदर बता चुके हैं दो तरह के सेल देखने को मिलते हैं, एक पहला स्पर्मेटोगोनियम सेल और दूसरा जो होता है सेरेटोली सेल। तो स्पर्मेटोगोनियम सेल में जो आपका मियोसिस की प्रोसेस होती है तब जाके आपके स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होता है। तो ये स्पर्मेटोगोनियम सेल जो है ये फर्स्ट स्टेप है। इस स्पर्मेटोगोनियम सेल में आपके माइटोसिस की प्रोसेस होगी, सेल डिवीजन की प्रोसेस होगी, तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का फॉर्मेशन होगा जो कि डिप्लॉयड होगा। फिर इस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में जब मियोसिस फर्स्ट की प्रोसेस होगी तब सेकेंडरी स्पर्मेटो तब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स का फॉर्मेशन होगा जो कि हैप्लॉयड होगा। चूंकि इसमें मियोसिस फर्स्ट हुई तो हमेशा हैप्लॉयड होगी, अगर माइटोसिस के प्रोसेस होगी तो डिप्लॉयड होगी। फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में जब मियोसिस सेकेंड की प्रोसेस होगी तब आपके स्पर्मेटिड्स का फॉर्मेशन होगा और स्पर्मेटिड्स से फिर आपके स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होगा। यानी पांचवें स्टेप्स में आपके स्पर्मेटोजोआ सेल का फॉर्मेशन होता है। और यही स्पर्मेटोजोआ सेल में जब आपके जो है एंजाइम्स वगैरह मिक्स हो जाते हैं तब ये जाके बनाता है आपका सीमेन, यानी यही मेल गैमेट्स बनाते हैं। तो ये यहाँ पे इसके स्टेप्स हैं। अगर इसको हम लोग इमेज के माध्यम से बनाएं तो कुछ ऐसे बना सकते हैं। इमेजिनेशन कीजिए, ये आपके जो है स्पर्मेटोगोनियम सेल है जो कि डिप्लॉयड है। इस स्पर्मेटोगोनियम सेल में आपके मान लीजिए मियोसिस फर्स्ट हुई, इमेजिनेशन कीजिए यहाँ पे मियोसिस फर्स्ट का प्रोसेस हुई तो इससे दो सेल बने और ये दोनों सेल को हम लोग बोल रहे हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। फिर इसमें जब आपके मियोसिस सेकेंड का प्रोसेस हुई तो इससे चार सेल का फॉर्मेशन हुआ, कुछ इस तरह से ये चार सेल का फॉर्मेशन हुआ, ये मियोसिस सेकेंड हो गई, ठीक है। और इसमें फिर से इसको हम लोग स्पर्मेटिड्स बोलते हैं और इन चारों सेल से अलग-अलग जो है आपके स्पर्म सेल्स का ऐसे फॉर्मेशन हुआ। तो ये जो प्रोसेस हम लोग देख रहे हैं इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं spermatogenesis, यानी the process of formation of sperms. I hope आप लोग ये टॉपिक को भली भांति समझ रहे हैं। अगर किसी को इससे संबंधित कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी को डाल सकते हैं। मैं इस पर फिर से प्रयास करूंगा एक और डिटेल्स वीडियो लाने के लिए, ठीक है। तो जुड़े रहे हमारे साथ में। Thank you so much, most welcome.